नमस्ते, अभिवादन आपका innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों, निफ्टी क्या 120 पॉइंट नीचे खुलेगी? क्योंकि ग्लोबल मार्केट से हमारे लिए बिल्कुल अच्छे संकेत नहीं आए हैं। अमेरिका की बाजार इवन ग्रीन में चल रही थी और वहां पर भयंकर प्रॉफिट बुकिंग आई। हम यहां पर लगभग लगभग बाजार को छोड़कर गए थे। छोटी सी पॉजिटिव मोमेंटम के बाद, ठीक है, थोड़ा सा पॉजिटिव मोमेंटम आया, उसके बाद एक भयंकर गिरावट आई अमेरिका की बाजार में। एक बार इस संभलने की कोशिश की, लेकिन फिर से गिरावट जो है वो भारी पड़ गई। कौन गिराया बाजार को? IT stocks. अगर आप नैस्डैक को देखोगे तो वहाँ पर भी बड़ी गिरावट आपको देखने को मिलेगी, यानी कि अमेरिका की बाजार में एक बड़ी गिरावट हमको देखने को मिली है क्लोज टू 300 पॉइंट की। अगर हम नॉर्मल बेसिस पे बात करें तो ये 300 पॉइंट की गिरावट है। अगर हम टॉप से देखें तो ये एक बड़ी गिरावट है लगभग लगभग 400 पॉइंट की। जी हाँ, 400 पॉइंट की गिरावट एक बड़ी गिरावट मानी जाती है। 1% अमेरिका की बाजार का गिर जाना हमारी बाजार को भी लगभग लगभग उसी रेशियो में गिराती है। ठीक, अब समझाएंगे आपको कि क्या अपनी बाजार सच में 120 पॉइंट नीचे खुलने के आसार बना रही है, क्योंकि जब आप ग्लोबल मार्केट सिनारियो जाकर देखोगे तो आपको ये बात बिल्कुल साफ साफ दिखाई देगी कि जो हमारी सिंगापुर वाली बाजार है, जिसको हम SGX Nifty के नाम से जानते हैं, वो 15,820 पे ट्रेड कर रही है, 116 पॉइंट नीचे, ठीक है, 0.75% के आसपास डाउन ट्रेड कर रही है। अपनी बाजार अभी 15,920 के आसपास ट्रेड कर रही है। याद रखिएगा, सिंगापुर वाली बाजार सिर्फ फ्यूचर्स में ट्रेड होती है, तो हम फ्यूचर्स का नंबर यहाँ पर लेते हैं। फ्यूचर्स वाली बाजार अपनी 15,936 है। यहाँ पर अगर हम 120 पॉइंट नीचे खिसकाते हैं, ठीक, 120 पॉइंट नीचे इसको अगर हम खिसकाते हैं तो ये हम 15,800 के आसपास खुलने के आसार बना रहे हैं, क्योंकि वहाँ की बाजार 20 पॉइंट प्रीमियम पे चल रही है, तो हम 15,800 के आसपास खुलेंगे। अब हमारे लिए अच्छी बात क्या है कि 15,800 का जो लेवल है वो काफ़ी बड़ा सपोर्ट है। ठीक, 15,800 का लेवल साइकोलॉजिकल सपोर्ट है, प्लस 15,788, इसको हम 15,785 कह सकते हैं, ठीक है, 15,785 का लेवल कह सकते हैं, जो कि काफ़ी बड़ा पिवट पॉइंट वाला सपोर्ट है। तो इसका मतलब हमारी बाजार बहुत बड़े इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे खुलेगी। अगर यही सिनारियो सुबह अमेरिका का फ्यूचर्स ट्रेड करता हुआ दिखाता है कि उसमें कोई हमको रिकवरी के संकेत नहीं दिखाई देते हैं, तो हम बहुत बड़े सपोर्ट पे खुल रहे हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। ये गिरावट होनी है, ये तो तय है। अगर अमेरिका के बाजार फ्लैट भी खुली तो हमको तो इतनी गिरावट दिखानी ही पड़ेगी, क्योंकि हम दुनिया भर से ही संकेत लेते हैं, दुनिया भर के बाजारों में गिरावट आई है, हमको झेलना पड़ेगा। लेकिन इस बुरी चीज़ में अच्छी बात यह है कि हम बहुत बड़े सपोर्ट पे खुल रहे हैं, वहाँ पर हमको सपोर्ट मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। FII DII का जब आप डेटा जाकर देखोगे तो वहाँ पर भी हमारे लिए कुछ खास नेगेटिव संकेत है नहीं। FII की तरफ से 450 करोड़ की बिकवाली, तो DII की तरफ से लगभग 650 करोड़ की खरीदारी आई है। तो यहाँ पर भी हमारे लिए वही मिक्स्ड सा माहौल है। ग्लोबल मार्केट्स अभी न्यूट्रल हुए हैं, नेगेटिव नहीं हुए हैं, याद रखिएगा, क्योंकि हम इंपॉर्टेंट सपोर्ट पर खुल रहे हैं। अगर बाजार 15,785 15,780 के नीचे डिसाइसिवली क्लोजिंग देने लगती है तो फिर हमको एक बार अलर्ट होना है, क्योंकि फिर बाजार 15,550 तक मोमेंटम दिखा सकती है। अब आपका सवाल होगा कि IT stocks America में गिरे क्यों, ठीक है। अगर आपने देखा हो तो अपने यहाँ जो IT stocks में मोमेंटम आया वो रिजल्ट के दौरान आया ना, और आप अमेरिका की बाजार को जाकर देखोगे तो IT stocks वहाँ पर सब के सब एक तरफ से भाग लगा रहे थे, भागा दौड़ी मचा रहे थे, तो वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आनी तय ही थी, ये बात हम सबको पता है। लेकिन रियलिटी अलग से चेंज हुई है थोड़ी सी, जब उसमें रियलिटी और इंफ्रास्ट्रक्चर शेयरों ने पार्टिसिपेट किया, फार्मा सेक्टर ने थोड़ा सा पार्टिसिपेट किया इस गिरावट में, तो मतलब वहाँ पर सब में प्रॉफिट बुकिंग आई है, वो गिरे नहीं है। लेकिन होता है ना कि कोई 5% स्टॉक ऊपर है, वो गिर करके 2% नीचे बंद होगा, तो ऑफकोर्स ये बात है वो इंडेक्स को डेंट देगा ही। IT stocks negative में बंद हुए तो वहाँ से हमको एक डेंट देखने को मिल रहा है। तो ग्लोबल मार्केट्स में जो सिनारियो बना है वही सिनारियो हमारे यहाँ सुबह हो सकता है। हम इतना बड़ा गैप डाउन कर रहे हैं, हमारे पास बाइंग की अपॉर्चुनिटी ज़्यादा हमको दिखाई देती है, कम से कम जब तक हम सपोर्ट नहीं तोड़ रहे हैं। अगर फर्दर अमेरिका में गिरावट होगी तो हम कोई मतलब चारा बचता है नहीं कि हम ना गिरें। अभी आप डायरेक्टली इसको ये मत मान लीजिएगा ये बाजार बाई ऑन डिप्स की जो थी वहाँ पर हमको कुछ चेंज देखने को मिल रहा है, नहीं, अभी भी बाजार अपनी बाई ऑन डिप्स ही है। अमेरिका में बहुत जल्द रिकवरी आने के संकेत हैं अमेरिका के बाजार में, क्योंकि वहाँ पर भी जब आप डाउ फ्यूचर्स का चार्ट देखोगे, डाउ का चार्ट देखोगे, तो जो 34,350 का लेवल है, 34,350, वो बहुत बड़ा सपोर्ट है। तो अमेरिका में नीचे जस्ट 100-150 पॉइंट नीचे बहुत तगड़ा सपोर्ट अवेलेबल है। और ऑल टाइम हाइज पे इतनी छोटी मोटी चीज़ें होती रहती हैं, हमको आपको डरने की जरूरत नहीं है। अमेरिका 1% नीचे है, हमारी बाजार 0.75% नीचे, सिंगापुर में ट्रेड कर रही है, अपनी बाजार भी लगभग लगभग 120 पॉइंट नीचे, लगभग 15,800 के पास खुलेगी, जो कि साइकोलॉजिकल सपोर्ट है। नीचे 10-15 पॉइंट नीचे पिवट पॉइंट का सपोर्ट है। टेक्निकल इंडिकेटर्स भी काफ़ी अच्छा सपोर्ट दे रहे हैं। अगर आप सिंपल सी ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ करोगे तो भी आपको एक बेहतरीन चीज़ देखने को मिलेगी कि अपनी बाजार यहाँ से अगर आप देखोगे ये, तो हम मतलब ऐसा नहीं है कि एकदम सब कुछ बिगड़ जाएगा, ये थोड़ी सी लाइन ऐसे ऊपर जाएगी और हम जहाँ पर खुलेंगे वहाँ से बस थोड़ा सा नीचे हमारे पास सपोर्ट अवेलेबल होगा, तो हमें कोई दिक्कत है नहीं। हम ट्रेंड लाइन सपोर्ट पे हैं, पिवट पॉइंट सपोर्ट पे हैं, साइकोलॉजिकल सपोर्ट पे हैं, तो थोड़ा सा आप वहाँ पर कंडीशन बनाइएगा कहाँ खुलेगी बाजार एग्जैक्टली और निफ्टी के इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या होंगे, ये आएगी, ये बातें हम आपको बताएंगे कल की बाजार वाली वीडियो में, जो कल रात में आएगी। स्विंग ट्रेडिंग वाले स्टॉक्स की वीडियो कल दिन में आएगी, इंतजार कीजिएगा उसका। लीडिंग और लैगिंग इंडिकेटर के बारे में बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन आपको दिया गया है, जरूर ये वीडियो देख लीजिएगा। आज अपलोडेड है, अन्य वीडियोज़ भी चैनल पर अपलोडेड है, जाकर देखिएगा। हम मिलते हैं फिर से, अभी के लिए इतना। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, जल्दी आपसे मुलाकात होगी। बस डर मत जाना, और ऐसा नहीं है कि सब कुछ खत्म हो जाता है। निफ्टी 100 पॉइंट नीचे खुलने के आसार बनाती है तो नींद गायब हो जाती है, ऐसा मत कीजिए। एफएनओ में अगर आपका ट्रेड फंसा हुआ है तो वहाँ पर आपको एक सीख लेकर जानी चाहिए कि कभी भी ओवरनाइट पोजीशन नेकेड मत लेके जाइए आगे से, अगर इस बार गलती हुई है, जिससे कि आपको कोई तकलीफ ना हो। मिलेंगे फिर से, वीडियो पसंद आई लाइक कर देना। नमस्कार।